Industrial area development authority I A D A AIDA, इसको हम लोग हिंदी में कहेंगे औद्योगिक क्षेत्र विकास प्राधिकरण। तो दोस्तों हम लोग अब इस वीडियो में इसी के बारे में बात करेंगे कि यह क्या है, इसके काम क्या क्या हैं और साथ साथ इसी के अंतर्गत में आता है जी आई ए डी ए जियाडा। तो जियाडा क्या है इसके बारे में भी हम लोग देखेंगे। और ये सब सारी चीज़ें हैं बहुत ही महत्वपूर्ण है क्योंकि झारखंड के एग्जामों में जेएसएससी में यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाने की संभावना है। तो चलिए हम लोग देखते हैं कि आयडा यानी कि औद्योगिक क्षेत्र विकास प्राधिकरण क्या है, आयडा। तो चलिए हम लोग देखते हैं। यह संस्था औद्योगिक क्षेत्र के विकास, प्रबंधन और इसके विस्तार के लिए जाना जाता है। इसका उद्देश्य उद्योगों, सूक्ष्म, लघु और मध्यम क्षेत्रों में सेवा उद्यमों का विकास और संवर्धन करना है। तो दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख रहे हैं कि जो है आयडा है यानी कि INDUSTRIAL AREA DEVELOPMENT AUTHORITY है, इसका जो काम क्या है तो यह है कि औद्योगिक क्षेत्र जितने भी इंडस्ट्रियल एरिया होते हैं उसका विकास किस प्रकार से करेंगे, उसका मैनेजमेंट किस प्रकार से किया जाएगा और उसको किस प्रकार से बढ़ाया जाए, इसी के बारे में यहाँ पर बहुत सारी चीज़ों को किया जाता है, देखा जाता है। तो जितने भी बड़े-बड़े टाउनशिप हैं जिसके इर्द गिर्द में कल कारखाने हैं तो उसके आसपास में जो है औद्योगिक क्षेत्र को किस प्रकार से विकसित किया जाएगा और विकास होने के बाद में उसका जो है मैनेजमेंट किस प्रकार से किया जाएगा उस इंडस्ट्रियल एरिया का, और साथ साथ में इसको जो है बहुत बड़ी मात्रा में यानी कि बहुत बड़े एरिया में उसको किस प्रकार से विस्तारित किया जाएगा, इसके बारे में यह संस्था काम करती है। इसका उद्देश्य क्या है तो यहाँ पे जो है इंडस्ट्री को जो कि छोटे होते हैं, लघु होते हैं और मध्यम क्षेत्र का जो भी होता है उसका भी विकास करना है और उसको है किस प्रकार से सजा करके संवार करके रखना है, उन सारी चीज़ों को भी यहाँ पर इनके द्वारा किया जाता है यानी कि आयडा के द्वारा किया जाता है। तो जितने भी बड़े-बड़े कल कारखाने हैं, इंडस्ट्री है, उसी के अगल-बगल में ये जो होती है कामें इसका होता है। तो ये आप लोगों को ध्यान रखना है। तो अब देखते हैं हम लोग इसी के अंतर्गत में आता है, आयडा के अंतर्गत में ही आता है जियाडा, जिसका फुल फॉर्म होता है Jharkhand industrial area development authority. Hindi में कहेंगे जियाडा को झारखंड औद्योगिक क्षेत्र विकास प्राधिकरण। तो ये आप लोगों को ध्यान रखना है। तो आयडा के अंतर्गत में ही आता है यहाँ पर Jharkhand industrial area development authority, Jharkhand औद्योगिक क्षेत्र विकास प्राधिकरण। तो यह सिर्फ और सिर्फ झारखंड राज्य में ही यह काम करता है, तो ये भी आप लोगों को याद रखना है। अब इसके बारे में कुछ और चीज़ों को देख लेते हैं। भारत का रूर प्रदेश झारखंड को कहा जाता है। झारखंड में उद्योग धंधे काफ़ी फले फूले हैं क्योंकि यहाँ पर अनेक विभिन्न प्रकार के खनिज संपदा पाए जाते हैं और यहीं पर काफ़ी चीज़ों का उत्पादन भी किया जाता है। तो दोस्तों आप लोगों को मालूम होगा ही कि झारखंड को जो है भारत का रूर प्रदेश कहा जाता है क्योंकि यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा मात्रा में उद्योग धंधे हैं, मिनरल्स यहाँ पर पाए जाते हैं और साथ ही साथ उन मिनरल्स से यहाँ पे चीज़ों का भी उत्पादन किया जाता है। तो ये झारखंड को भारत का रूर प्रदेश कहा जाता है, ये आप लोग याद रखेंगे। झारखंड में औद्योगिक क्षेत्रों का विस्तार और विकास होना लाजमी है। तो यहाँ पे देख रहे हैं कि रूर प्रदेश को जो है झारखंड को कहा जाता है, तो इसी कारण से यहाँ पर औद्योगिक क्षेत्र इंडस्ट्रियल एरिया का तो विकास होना और विस्तार होना तो यह जाहिर सी बात है, यहाँ पर होना ही चाहिए क्योंकि इसी उद्योग धंधे के इर्द गिर्द में ही यहाँ पे औद्योगिक क्षेत्रों का विकास और विस्तार होता है। झारखंड के लगभग सभी हिस्से में कुछ न कुछ उद्योग धंधे पाए जाते हैं। तो यहाँ पे आप लोग देखेंगे झारखंड के लगभग सभी हिस्सों में कुछ न कुछ उद्योग धंधे और कुछ न कुछ बड़े बड़े इंडस्ट्री यहाँ पर पाए ही जाते हैं। ये आप लोगों को ध्यान रखना है। तो इसीलिए झारखंड को रूर प्रदेश तो कहा ही जाता है। अब देखते हैं जियाडा के बारे में। तो जियाडा क्या है? तो यह अपने कमांड क्षेत्र के तहत औद्योगिक क्षेत्रों के नियोजित विस्तार, विकास और उद्योगों से जुड़े मामलों को बढ़ावा देने के लिए कार्यरत है और प्रसिद्ध है। तो जियाडा जो है, यानी कि झारखंड औद्योगिक विकास क्षेत्र प्राधिकरण जो है, वो अपना जो एरिया इसका दिया गया है, उस एरिया में औद्योगिक क्षेत्र को किस प्रकार से नियोजित करना है, यानी किस प्रकार से उसको सेटल करना है, उसके लिए ज़मीन हुआ, उसका विस्तार किस प्रकार से करना है, उसके लिए मजदूर कहाँ से आएंगे, उन सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए उसको नियोजित तरीके से विस्तार करना है। साथ ही साथ में उसको विकास किस प्रकार से करेंगे ताकि ताकि जो है औद्योगिक को बढ़ावा मिले और साथ ही साथ में अर्थव्यवस्था जो है उसको भी बूस्ट मिले, ये भी इसी के अंतर्गत में किया जाता है। और दोस्तों यहाँ पर उद्योगों से जुड़े जो भी मामले होते हैं उन मामलों को भी देखते हुए उसको बढ़ावा देते हैं और अर्थव्यवस्था को बूस्ट मिले, इस प्रकार के कार्य करते हैं। और यहाँ पे दोस्तों जो विकास तो होता ही है, अर्थव्यवस्था को जो यहाँ पे बूस्ट मिलता है, अर्थव्यवस्था बहुत तेज़ी से यहाँ पे ग्रोथ करता है और आसपास के जितने भी लोग हैं उनको रोज़गार भी इन जगहों से मिलता है। तो इसलिए ये सारी चीज़ें जो हैं वह जियाडा के अंतर्गत में होता है, यानी कि औद्योगिक क्षेत्र के आसपास में होता है। तो जियाडा का जो काम है वो आप लोग यहाँ पर याद रखेंगे। अब बात करते हैं दोस्तों जियाडा का स्थापना कब हुआ था। तो जियाडा का जो स्थापना हुआ था वह उन्नीस सौ चौहत्तर को, यानी कि 1974 को हुआ था। उस समय बिहार सरकार के अधीन में था यह। तो ये भी आप लोग याद रखेंगे, बिहार सरकार के अधीन यानी बिहार सरकार के समय में ही इसका स्थापना हुआ था। इसका जो मुख्यालय की बात करते हैं यानी कि हेडक्वार्टर की बात करते हैं तो वह है JIADA building, Namkum industrial area, Lowadih, Ranchi, Jharkhand. तो ये आप लोग ध्यान रखेंगे, हो सकता है यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाए। तो इसका जो स्थापना हुआ था 1974 में बिहार सरकार के अधीन में, यानी कि बिहार सरकार के समय में हुआ था। इसका जो हेडक्वार्टर है वह है JIADA building, Namkum industrial area, Lowadih, Ranchi, Jharkhand में। तो ये आप लोग इतनी सारी जानकारी को याद रखेंगे। अब हम लोग बात करते हैं कि जियाडा के अधीन में जो है चार प्रक्षेत्र हैं, यानी कि जियाडा के अंतर्गत भी यहाँ पे चार जगह हैं जहाँ पर काम होते हैं। तो ये कौन कौन से हैं तो इसको भी देखते हैं। तो देखिए वो है रियाडा, जिसका फुल फॉर्म है Ranchi industrial area development authority, AIADA Adityapur industrial area development authority, BIADA Bokaro industrial area development authority और SPIADA Santhal Pargana industrial area development authority. तो ये आप लोग याद रखेंगे, रियाडा, आयडा, बियाडा और स्पियाडा। तो ये जो है, तो देखिए यहाँ पर रांची जो है वो तो रांची जो शहर है उसी के इर्द गिर्द में जितने भी हैं इंडस्ट्रियल एरिया को खड़ा करना है, उसका विस्तार करना है। इस हिसाब से रियाडा का यहाँ पे स्थापना इस्टेब्लिश किया गया है ताकि रांची के आसपास का जो है जगह है वहाँ पर औद्योगिक धंधे को बढ़ाया जा सके। उसी प्रकार से आयडा है तो आदित्यपुर के अगल बगल यानी कि आप यहाँ पे देखेंगे आदित्यपुर जो कि जमशेदपुर, जमशेदपुर यानी कि टाटानगर के पास में है। तो टाटानगर के अगल बगल में जितने भी इंडस्ट्री है वहाँ पर इंडस्ट्रियल एरिया है, इंडस्ट्री है, उन सारी चीज़ों को भी बढ़ाने के लिए आयडा का स्थापना किया गया है ताकि अगल बगल में जमशेदपुर के वहाँ पर रोज़गार भी मिले और साथ साथ अर्थव्यवस्था को भी बूस्ट मिले। इसी कारण से यहाँ पर इसका स्थापना किया गया है। उसी प्रकार से BIADA Bokaro industrial area development authority, तो बोकारो के आसपास का जितना भी इलाका है वहाँ पर इंडस्ट्री को बढ़ावा मिले, इस कारण से ही बियाडा का स्थापना भी हुआ है। और स्पियाडा यानी कि संथाल परगना में इंडस्ट्रियल एरिया को बढ़ावा मिले, उसका विकास हो, इसी कारण से स्पियाडा का भी स्थापना किया गया है। तो आप लोग यहाँ पे ध्यान रखेंगे जियाडा के अंतर्गत में चार प्रक्षेत्र हैं, RIADA, आयडा, बियाडा और स्पियाडा। तो अभी हम लोग बात करेंगे यहाँ पर एक महत्वपूर्ण प्रक्षेत्र में से एक बियाडा के बारे में। तो चलिए हम लोग देखते हैं कि बियाडा है क्या, देखते हैं इसको। तो BIADA Bokaro industrial area development authority, इसका फुल फॉर्म है, आप लोग ध्यान रखेंगे। यह अथॉरिटी बोकारो और इसके आसपास के औद्योगिक क्षेत्रों का ध्यान रखता है। तो यह जो है बोकारो और इसके आसपास जो भी ज़िले हैं, जो भी क्षेत्र हैं, वहाँ पर औद्योगिक क्षेत्रों का विकास किस प्रकार से, औद्योगिक क्षेत्र जो विकसित हो गए हैं या तो फिर जो विकासशील है उसका विकास किस प्रकार से हो, उसका रख रखाव प्रबंधन किस प्रकार से, उन सब चीज़ों को ये बियाडा ही देखता है। दोस्तों आप लोगों को मालूम होगा जो है बोकारो के ही एक जगह है माराफारी, माराफारी, वहीं पर सेल के अंतर्गत में आता है बी एस एल यानी कि बोकारो स्टील लिमिटेड। तो यह सेल के अंतर्गत में आता है। तो ये बहुत ही बड़ा एक अयस्क है, लो अयस्क से यह रिलेटेड है और यहाँ पे जो कारखाना है वो आप लोगों को ध्यान में रखना ही है। इस सेल के अंतर्गत में आता है बोकारो स्टील प्लांट, ये आप लोग ध्यान रखेंगे, बोकारो स्टील प्लांट। तो इसी के इर्द गिर्द में यह जो बियाडा है काम करता है, आप लोग ये भी याद रखेंगे। इसका जो है स्थापना कब हुआ है, तो इसका स्थापना हुआ है 1974 में, ये आप लोग ध्यान रखेंगे। और इसका मुख्यालय या कार्यालय कहाँ है, तो वह है बियाडा भवन, बालीडीह, बोकारो स्टील सिटी में। तो बालीडीह में है बियाडा भवन, बोकारो स्टील सिटी के अंतर्गत में आता है। तो इसका जो है हेडक्वार्टर है यहीं पर बियाडा भवन, बालीडीह, बोकारो स्टील सिटी में।
देखते हैं अब, यह झारखंड के उत्तरी छोटानागपुर प्रमंडल के तीन जिलों में कार्यरत हैं। तो जो बियाडा है वह उत्तरी छोटानागपुर प्रमंडल के अंतर्गत में तीन जिले आते हैं यहाँ पर, जहाँ पर ये काम करते हैं। तो वह है कौन कौन सा जिला जहाँ पर ये कार्यरत है? तो वह है गिरिडीह, बोकारो और धनबाद। ये तो ये तीन जिलों में यह बियाडा अपना जो है औद्योगिक क्षेत्रों का ध्यान रखता है, उसका विकास के लिए, उसका डेवलपमेंट के लिए। तो ये आप लोग याद रखेंगे। अब देखते हैं कि वह कौन कौन सी जगह है। तो गिरिडीह में देखते हैं तो गिरिडीह INDUSTRIAL AREA जो कि है सीहोडी में, तो सीहोडी जो इलाका है वहाँ पर गिरिडीह INDUSTRIAL AREA के नाम से इलाका है, तो वहाँ पर यह अपना औद्योगिक क्षेत्रों का ध्यान रखता है, वहाँ पे विकास कर रहा है या विकसित वहाँ पर किया जा रहा है। तो ये आप लोग गिरिडीह जिले में देखेंगे तो गिरिडीह INDUSTRIAL AREA जो है सीहोडी में, तो यहाँ पर यह कार्यरत है। इसके अलावा अगर बोकारो में बात करते हैं तो बोकारो ज़िले में यह तीन जगहें हैं। तो बोकारो INDUSTRIAL AREA जो है बालीडीह, उसमें एक फेज वन है, फेज टू है, फेज थ्री और फेज फोर। तो यहाँ पे चार फेज में यह बोकारो INDUSTRIAL AREA का विकसित किया जा रहा है, यानी कि यहाँ पे काम होता है। आप लोग ध्यान रखेंगे बोकारो INDUSTRIAL AREA बालीडीह के अंतर्गत में है, phase one, phase two, phase three और फेज फोर। तो बालीडीह वाला जो इलाका है वहाँ पर phase one, phase two, phase three और फेज फोर, तो चार यहाँ पर फेज में बोकारो में काम हो रहा है। उसके अलावा हमें चंदन कियारी देखेंगे जो कि बोकारो जिले में ही आता है, तो चंदन कियारी में भी यह बियाडा काम कर रहा है। उसके अलावा में चास में, तो चास में भी यहाँ पे छोटे मोटे उद्योग है, उद्योग धंधे किए गए हैं, औद्योगिक क्षेत्रों का यहाँ पर निर्माण किया जा रहा है या फिर वहाँ पर काम हो रहा है। तो ये आप लोग ध्यान रखेंगे बोकारो जिले में। तो बोकारो जिले में आप लोग याद रखेंगे बोकारो INDUSTRIAL AREA बालीडीह में चार फेज में हुआ है, साथ साथ चंदन क्यारी में और एक चास में। इसके अलावा में है धनबाद में बात करते हैं जहाँ पर बियाडा काम करता है। बियाडा का जो इलाका है तो वह है कांड्रा INDUSTRIAL AREA गोविंदपुर में, सिंदरी INDUSTRIAL AREA डोमगढ़ में और रंगूनी। तो ये जो है तीन जगह हैं जहाँ पर बियाडा काम कर रहा है, अपना यहाँ पर विकसित कर रहा है, यानी कि उद्योग धंधों को यहाँ पे बढ़ा रहा है। तो यहाँ पर आप लोग याद रखेंगे धनबाद में है कांड्रा INDUSTRIAL AREA गोविंदपुर में है, सिंदरी INDUSTRIAL AREA डोमगढ़ में और रंगूनी। तो इस प्रकार से यहाँ पर हम लोगों ने देख लिया बियाडा के बारे में, जो कि Bokaro INDUSTRIAL AREA DEVELOPMENT AUTHORITY इसका फुल फॉर्म है और इसका स्थापना जो हुआ 1974 में बियाडा भवन बालीडीह बोकारो में इसका कार्यालय है। तो इस प्रकार से यहाँ पर आप लोगों ने देख लेगा आयडा और जियाडा, साथ ही साथ में बियाडा। तो इस प्रकार से हम लोगों ने यहाँ पे देख लिया। हम लोग आगे की वीडियो में भी देखेंगे यहाँ पर जो रियाडा है, आयडा है और स्पियाडा के बारे में। तो इतनी सारी जानकारी जो अभी मैंने आप लोगों को बताया वो सारी चीज़ों का आप लोगों को ध्यान रखना है आयडा के बारे में। तो ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, हो सकता है यहाँ पर आपको क्वेश्चन पूछ लिया जाए, तो आप लोग इतनी सारी जानकारी को याद रखेंगे।